हेलो फ्रेंड्स, मैं नरेश चौकसे और आज के वीडियो में हम v belt और flat belt के बीच के डिफरेंसेस को समझने वाले हैं। काफ़ी सारी क्राइटेरिया पर डिस्कस करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो डिफरेंस है हमारा flat belt का, flat belt है रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन। Flat belt का रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन होता है where width of belt is much larger than thickness, जिसमें कि थिकनेस से ज़्यादा विथ होती है, मतलब जो belt की विथ होती है वो थिकनेस से काफ़ी ज़्यादा होती है, है ना। वहीं अगर v belt की हम लोग बात करें तो v belt जो होता है उसका ट्रेपेजॉइडल क्रॉस सेक्शन होता है और जहाँ पे मैक्सिमम विथ जो होती है वो थिकनेस के बराबर ही होती है, मतलब ऑलमोस्ट दोनों सिमिलर होती है विथ और थिकनेस। वहीं अगर flat belt में बात करें तो विथ ज़्यादा होती है, इसकी थिकनेस कम होती है और इन दोनों का क्रॉस सेक्शन भी अलग-अलग होता है। वहीं अगर हम नेक्स्ट डिफरेंस के देखें, the pulley for flat belt drive are simple in construction and thus cheaper. Means जो flat belt की पुली जो होती है वो सिंपल होती है कंस्ट्रक्शन में, इसी वजह से ये सस्ती भी होती है, मतलब चीपर होती है। वहीं जब v belt की बात करें तो इसमें जो पुलिस होती है वो वी स्लॉट में होती है, क्योंकि belt हमारा वी शेप का होता है, इसलिए इसकी पुली भी वी स्लॉट में होती है, जो कि power transmission में काम आती है और इसकी वजह से ये कॉस्टलियर भी होती है, क्योंकि इसका कंस्ट्रक्शन में काफ़ी सारी कॉम्प्लेक्सिटी होती है। वहीं अगर हम नेक्स्ट डिफरेंस को देखें तो in flat belt drive only one surface the belt remains in contact with the pulley. Means flat belt में जो हमारी पुली होती है उसमें सिर्फ एक ही सरफेस कॉन्टैक्ट में होती है, क्योंकि फ्लैट सर flat belt है हमारा तो एक ही सरफेस कॉन्टैक्ट में होती है। वहीं अगर हम v belt की बात करें तो v belt में दो इंक्लाइंड सरफेस, क्योंकि वी शेप का हो रहा है तो दोनों इंक्लाइंड सरफेस पुली से हमेशा कॉन्टैक्ट में रहती हैं। इसके बाद नेक्स्ट डिफरेंस देखते हैं, wide range of velocity ratio can be obtained by utilising stepped pulleys. Means stepped pulley का यूज़ करके डिफरेंट डिफरेंट डायमीटर्स की स्टेप्ड पुली का यूज़ करके वेलोसिटी रेशो हम काफ़ी सारा यूटिलाइज कर सकते हैं। और इसके बाद हम v belt को देखते हैं, such shifting provision does not exist in V belt drive. जो v belt drive में flat belt drive की तरह ये वाला ऑप्शन नहीं होता है। इसके बाद हम flat belt देखते हैं, flat belts can be used for transmitting power to a long centre distance up to 15 metre. Means 15 metre जो इवन अप टू 15 मीटर जो लॉन्ग डिस्टेंस में पावर ट्रांसमिट करना हो अब अप टू 15 मीटर तक भी flat belt का यूज़ किया जा सकता है। वहीं v belt की बात करते हैं, V belt drive is suitable for power transmission in shorter distance usually below one one metre. Means one metre से बिलो जहाँ भी power transmission होता है, जो वन मीटर का डिस्टेंस है, वहाँ पर यूजुअली v belt drive का यूज़ किया जाता है। हम नेक्स्ट देखते हैं, flat belt drive can be used either in open configuration और इन क्रॉस्ड कॉन्फ़िगरेशन। ओपन कॉन्फ़िगरेशन और क्रॉस्ड कॉन्फ़िगरेशन की के लिए V belt drive sorry flat belt drive use किया जाता है। वहीं ओपन कॉन्फ़िगरेशन के लिए v belt drive use किया जाता है।
इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं, efficiency of the flat belt drive is comparatively higher, मतलब v belt ड्राइव से flat belt ड्राइव की एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, वहीं v belt की थोड़ी सी कम होती है flat belt ड्राइव से। इसके बाद next, power transmission capability of flat, flat belt drive is low. इसकी power transmission, power transmitter, power transmission capacity कम होती है, वहीं v belt की power transmission कैपेसिटी ज़्यादा होती है। इसके बाद हम नेक्स्ट डिफरेंस देखते हैं जो कि flat belt drive is suitable when velocity ratio is up to four ratio one. जहाँ पर भी velocity ratio up to four ratio one होगा या फोर रेशो वन से कम भी होगा, वहाँ पर flat belt ड्राइव का यूज़ किया जाता है। वहीं v belt ड्राइव का जहाँ पर velocity ratio seven ratio one होगा, वहाँ पर अप टू मतलब सेवन रेशो वन से कम में भी इसको यूज़ किया जा सकता है v belt ड्राइव को। इसके बाद slip occurs frequently in belt flat belt drive, thus not a positive drive. इसमें पॉजिटिव ड्राइव नहीं होता है क्योंकि इसमें स्लिप ज़्यादा स्लिप के चांसेस होते हैं। वहीं अगर v belt ड्राइव की बात करें, due to higher friction force for wedge action slip does not occur at low speed in V belt drive, क्योंकि हायर फ्रिक्शन होता है जैसे कि हमने लास्ट पॉइंट में देखा था, तो इसकी वजह से स्लिप नहीं होता है v belt ड्राइव में। However if load exceeds the rated capacity then slip may occur. ये तो एक्सेस कंडीशन हो गई, अगर लोड बढ़ेगा तब स्लिप होगा, लेकिन अगर नॉर्मल कंडीशन में v belt ड्राइव में स्लिप नहीं होता है क्योंकि फ्रिक्शन ज़्यादा होता है। इसका नेक्स्ट डिफरेंस है, flat belts are joints hinged so their operation is noisy. Flat belt का ऑपरेशन जो होता है नॉइजी होता है क्योंकि इसमें जॉइंट किया जाता है हिंज के थ्रू। वहीं v belt ड्राइव में एंडलेस होता है, मतलब एक ये लूप क्रिएट करता है, इसकी वजह से ऑपरेशंस आर क्वाइट, क्योंकि इसमें नॉइज नहीं होता v belt ड्राइव में। Flat belt drives are usually suitable for horizontal power transmission. Flat belt drive को हॉरिजॉन्टल power transmission के लिए यूज़ किया जाता है। वहीं v belt ड्राइव को, अ, any direction even in, uh, even when belt is vertical, V belt drive को किसी भी डायरेक्शन में power transmission के लिए यूज़ किया जाता है। वहीं हमारा नेक्स्ट है flat belt drives, sorry flat belts are commonly used in belt conveyor, sawmill, food industries etcetera. Sawmill, conveyors और फूड इंडस्ट्रीज में flat belt ड्राइव का यूज़ किया जाता है। वहीं जो v belt v belt है, V belt are commonly used in electrical pumps, compressor, machine tools में v belt का यूज़ किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपने v belt और flat belt के डिफरेंसेस को अच्छे से समझा होगा और जो है जहाँ पर भी इंटरव्यूज़ में ये क्वेश्चन पूछे जाएँगे आप उनको अच्छे से आंसर कर पाएँगे। Thank you friends, thanks for watching.